जरा सोचिए कि IIT बॉम्बे से पढ़ाई करने के बाद भी जो है अगर आपका मंथली इनकम जो है मात्र 33 से चौंतीस हजार हो तो ये जो है सोचने वाली बात है। इसलिए आज हमें लगा कि इसके ऊपर जो है एक वीडियो जरूर करना चाहिए। देखिए, सबसे पहले आपको हम बता देना चाहते हैं कि इंडिया में जितना भी टॉफेस्ट एग्जाम है उसमें दूसरे नंबर पे जो है IIT आता है, यानी कि इंडियन इंस्टीट्यूट ऑफ टेक्नोलॉजी। इसमें हर साल जो है लगभग 10 लाख से ज़्यादा बच्चे जो है एग्जाम देते हैं और उसके बाद जो है उसमें से काफ़ी कम बच्चे जो है पास आउट होते हैं और पास होने के बाद जो है ऐसे संस्थानों में जाकर के एडमिशन कराते हैं जिसमें से जो है IIT जो है बॉम्बे भी आता है। और पता चलता है कि पास करने के बाद जब अपना कोर्स पूरा कर लेते हैं, कोर्स पूरा करने के बाद भी जो है 100% में सिर्फ 75% बच्चों को जो है जॉब मिलता है, 25% बच्चे जो है जॉबलेस रह जाते हैं। और उस 75% बच्चे में जो है कुछ बच्चे ऐसा है जिनका साल का पैकेज जो है सिर्फ 4 लाख है। साल का पैकेज 4 लाख का मतलब हुआ कि अगर उसको हम मंथली में कन्वर्ट करते हैं तो लगभग 33,333 करके समथिंग आता है। इसलिए हमने यहाँ पे लिखा हुआ कि IIT बॉम्बे से पढ़ाई करने के बाद भी जो है महीना सिर्फ 33 से 34 हजार तक। और ये सुनने के बाद जो है काफ़ी सारे लोग जो है चिंता में पड़ जाते हैं कि जो इंडिया का जो है सेकेंड टॉपेस्ट एग्जाम है IIT, जिसको निकालना जो है लगभग हर बच्चे का सपना होता है, बहुत सारे बच्चों का नहीं निकल पाता, काफ़ी कम ही बच्चे हैं जो IIT निकाल पाते हैं और निकाल पाने के बाद जो है ऐसे संस्थानों में एडमिशन लेते हैं और एडमिशन लेने के बाद जो है सब कुछ सही हो जाता है, उसके बावजूद अगर इस तरीका से पैकेज मिलता है तो ये जरूर जो है सोचने वाली बात है। तो आइए अभी आप देखिएगा तो ये न्यूज में जो है काफ़ी ज़्यादा ये टॉपिक चल रहा, इसलिए हमें भी लगा कि नहीं इसके ऊपर कहीं ना कहीं जो है वीडियो वगैरह करना चाहिए। तो यहाँ पे लिखा हुआ देखिएगा कि जेई जे डबल ई जेई जैसा टफ एग्जाम, फिर भी इतनी पढ़ाई के बाद मिला 4 लाख का पैकेज, कईयों के हाथ खाली, IIT बॉम्बे की चौंकाने वाली रिपोर्ट। अभी के समय में अगर आप गूगल पे जाकर के सर्च मारते हैं कि IIT Bombay न्यूज, तो इस तरीका का काफी सारा न्यूज आपको मिल जाएगा कि अभी के दौर में जो है IIT बॉम्बे से सिर्फ 75% बच्चों का ही सिलेक्शन हुआ। हालांकि देखा जाए तो सिलेक्शन रेशियो जो है पिछले साल से जरूर बढ़ा, लेकिन इसके बावजूद भी जो है पिछले साल से अगर संख्या के बारे में बात करते हैं तो ज्यादा से ज्यादा बच्चे जो है इस बार जॉबलेस रह गए हैं। हम ये नहीं बोलते हैं कि सभी बच्चों का सालाना पैकेज 4 ही लाख है, बहुत सारे बच्चे ऐसे जिनका सालाना पैकेज 20 लाख 25 लाख करोड़ों तक है। अगर हम एवरेज का बात करते हैं तो एवरेज डाटा भी आपको हम बता देते हैं लगभग 22-30 लाख के आसपास में है। जैसे यहाँ पे एक डाटा इसको हम समझा रहे हैं, ध्यान से देखिएगा। बोल रहा कि इस साल 10 लाख छात्रों को 4 लाख रुपए से लेकर के 6 लाख रुपए प्रति वर्ष तक का पैकेज मिला है। मतलब 10 लाख नहीं, सॉरी, इस साल जो है 10 छात्रों को, यानी 10 बच्चे वैसे हैं जिनको जो है साल का जो है पैकेज सिर्फ 4 लाख से लेकर के कहां तक मिला, तो 6 लाख तक मिला है। इसके बाद जो है आगे देखिएगा, कि चार लाख से लेकर के छह लाख मिला। इसके बाद जो यहाँ पे बोल रहा कि अड़सठ बच्चे वैसे हैं, नहीं अड़सठ छात्र वैसे हैं जिनको सालाना पैकेज जो है छह लाख से लेकर के आठ लाख, ये सालाना है। जैसे मान लेते हैं कि एक साल में आपको छह लाख रुपया मिलता है तो मंथली में अगर उसको कन्वर्ट करते हैं तो महीने का जो है पचास हजार रुपया बनता है, समझ रहे ना। तो दस बच्चे वैसे हैं जिनके सा, जिनको साल का चार लाख से छह लाख तक का पैकेज मिला है, अड़सठ बच्चे वैसे जिनको छह लाख से लेकर के जो है आठ लाख तक का पैकेज मिला है। इसके बाद एक सौ अट्ठाईस बच्चे वैसे हैं, ये सब IIT बॉम्बे का जो है डाटा है, एक सौ अट्ठाईस बच्चे ऐसे जिनको आठ लाख रुपए से लेकर के जो है बारह लाख रुपए तक का जो है सालाना पैकेज मिला। तो ये कुछ डाटा है, कुछ बच्चों का डाटा इससे ज़्यादा भी है। फिर यहाँ पे अगर बात करते हैं तो बोला जा रहा है कि पिछले वर्षों की तुलना में कैंपस में भर्ती करने वाली कंपनियों की संख्या बारह फीसदी बढ़ी है, यानी लगभग बारह परसेंट ज़्यादा कंपनी जो है पिछले बार से जो है इस बार इसमें आए हुए थे, ये एक अच्छा बात है। इसके बावजूद जो है IIT के छात्रों को जो है चार लाख रुपए का सालाना पैकेज मिलना चौंकाने वाली बात है, जबकि 25 परसेंट छात्र वैसे हैं जो खाली रह गए जिनको ये चार लाख वाला पैकेज भी नहीं मिला। यानी एक तरीका से समझिए कि IIT बॉम्बे से पढ़ाई करने के बाद भी जो है ये 25 परसेंट बच्चे जो है अब तक बेरोजगार हो गए। हो सकता है कि आगे आने वाले समय में इनको रोजगार मिले, लेकिन फिलहाल जो है ये बेरोजगार की श्रेणी में आ चुके हैं। इसके बाद यहाँ पे देखिएगा कि IIT बॉम्बे से पढ़ाई बड़ी मुश्किल से मिला प्लेसमेंट, सालाना पैकेज इतना कि सुन करके शर्म आ जाएगी। यहाँ बोल रहा है कि IIT बॉम्बे में ये 2024 का डाटा, अभी जो डाटा बताने जा रहे हैं 2023 से 24 का डाटा है, यानी कि 24 में जो सिलेक्शन हुआ ना उसका डाटा है। तो बोल रहा है कि प्लेसमेंट समाप्त हो चुके हैं, इसमें औसत वार्षिक पैकेज देखा जाए यानी सालाना पूरे डाटा का अगर एवरेज निकाल दिया जाए तो तेईस दशमलव पांच लाख आ रहा है। तो ये जो है एवरेज तो हालांकि सही है, समझ रहे ना, लेकिन इसमें कुछ छात्र वैसे हैं जिनको चार लाख रुपए का सालाना पैकेज मिला है। जैसे होता क्या है कि मान लेते हैं कि हम लोग इनकम एवरेज इनकम निकालते हैं, तो एवरेज इनकम निकालते हैं तो कुछ लोग वैसे हैं जो महीना का दस लाख भी कमाते हैं, कुछ लोग ऐसे हैं जो महीने का दस हजार भी कमाते हैं, लेकिन एवरेज में जो है ये डाटा परफेक्ट नहीं हो पाता। जब हम पर्सन टू पर्सन जाते हैं तो जाकर के हमको एग्जैक्ट डाटा मिलता है। तो यहाँ पे बोल रहा है कि एवरेज डाटा का बात करते हैं तब तो आपका तेईस लाख पचास हजार करके आ रहा है, तो ये तो एक अच्छा डाटा है एवरेज डाटा। लेकिन पर्सनल डाटा पे जाते हैं तो कुछ बच्चे वैसे हैं जिनको जो है, जैसे दस बच्चे के बारे में बताएं जिनको सिर्फ चार लाख से लेकर के जो है छह लाख सालाना पैकेज मिला है, यहाँ तो कोई दिक्कत नहीं है। अब यहाँ पे बोल रहा है कि सात सौ पचहत्तर जो है छात्रों को बहुराष्ट्रीय कंपनियों और छह सौ बाईस छात्रों को जो है भारतीय फर्मों से नौकरी मिली है। इंजीनियरिंग और टेक्नोलॉजी सेक्टर में सबसे अधिक छात्रों की भर्ती हुई है, लेकिन इसके बावजूद भी जो है इतने सारे छात्र अगर बेरोजगार रह जाते हैं तो ये जरूर जो है हमारे लिए चिंता की विषय है। अब देखिए, सबसे पहले आप जान लीजिए कि IIT का अगर हम बात करते हैं तो इंडिया का सबसे टफेस्ट एग्जाम में जो है यूपीएससी आता है, उसके जस्ट बाद जो है IIT आता है जिसमें दस लाख से ज्यादा बच्चे जो है हर साल फॉर्म डालते हैं और उसमें काफी कम बच्चों का जो है सिलेक्शन होता है। यहां तक कि समझिए कि एडमिशन लेना ही जो है अपने आप में एक टफेस्ट काम माना जाता है। अगर आपका एडमिशन हो जाता, अच्छे से पढ़ाई भी हो जाता, सब कुछ हो जाता, उसके बाद अगर ऐसा प्लेसमेंट होता है ये तो, तो ये जो है दुर्भाग्य की बात है और ये हमारे लिए जो है शर्म की बात है। क्योंकि महीना में आज के दौर में अगर IIT के बच्चों का महीना तैंतीस चौंतीस हजार रुपया रहेगा, तो जरा सोचिए कि उतने बड़े बड़े शहर में रह करके जो है अपना सर्वाइवल कैसे करेंगे। तो ये जो है जरूर लगा हमें कि नहीं ये टॉपिक के ऊपर जो है बात करना चाहिए। बाकी आप बताइए कि इसके लिए जिम्मेवार कौन है, क्योंकि बहुत सारे बच्चे वैसे भी है जिनका जो है पैकेज अच्छा मिला, कुछ बच्चे वैसे जिनका पैकेज बुरा मिला, तो इसके लिए जिम्मेवार क्या उस बच्चे का टैलेंट है, या कंपनी वाले जिम्मेवार है, कॉलेज वाले जिम्मेवार है, या फिर गवर्नमेंट जिम्मेवार है, या फिर बढ़ती हुई जनसंख्या जिम्मेवार है? कमेंट करके जरूर बताइएगा। बाकी मिलते हैं ऐसे ही अगले वीडियो के साथ। बहुत बहुत धन्यवाद।